लॉकडाउन के बाद हर दूसरे व्यक्ति को बेरोजगारी की मार से गुजरना पड़ रहा है, लेकिन कई व्यक्ति ऐसे हैं जो अपने जान पर खेलकर नौकरी करते हैं और कंपनियाँ उन्हें फिर भी वेतन नहीं देती। दरअसल दिल्ली के विकासपुरी में बीएसईएस के खिलाफ लाइनमैन एंड हेल्पर एसोसिएशन द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया। इस प्रदर्शन को विमल अरोड़ा के नेतृत्व में आयोजित किया गया। इस प्रदर्शन में बीएसईएस के समस्त lineman helper west division Delhi के कर्मचारी शामिल हुए, जिन्होंने बीएसईएस पर बड़े आरोप लगाए। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि बिजली बीएसईएस के ठेकेदारों द्वारा उन्हें ब्लैकलिस्ट में डाल दिया जाता है, जो विजिलेंस और ठेकेदारों द्वारा 300 लाइनमैन कर्मचारियों को ब्लैकलिस्ट में डाल दिया जाता है और लॉकडाउन में भी उन्हें वेतन नहीं दिया गया। साथ ही प्रदर्शनकारियों ने कहा कि अगर किसी मजदूर के साथ कोई हादसा होता है तब भी ठेकेदार और बीएसईएस वाले कोई मुआवजा नहीं देते।
मजदूर यूनियन अब ठेकेदारों का शोषण नहीं चलेगा नहीं। ब्लैक लिस्ट विजिलेंस एमएमजी से हटेगा। तो हटाना है हटाना है। Lineman helper lineman helper.
लॉकडाउन में क्या हुआ था, सबको कोरोना की वजह से छुट्टी हो गई, सबको मतलब लॉकडाउन की वजह से परिवार ऐसे ही था, तो उसके दौरान मुझे कोई कोई पैसा नहीं दिया गया। ठीक है, करीबन तीन महीने मैंने काम किया, तीन महीने में मात्र मेरे पास तीन हज़ार रुपये दिए कंपनी ने। अगर हम अपने हक की बात करते हैं कंपनी के सामने, कंपनी से बोलते हैं सर ऐसा है कि मतलब वो हमारा घर कैसे चलेगा, हाँ जो ऐसे हम काम करते तो अपना हक मांगते हैं ना, तो हमें क्या क्या टारगेट कर लिया जाता है, कम टारगेट करके, और हमें किसी न किसी कंपनी के बहुत सारे हम काम करते हैं तो उसमें हमें फंसा दिया जाता है। जब मुझे फंसा दिया जाएगा, जब मैं अपने एक आगे बढ़ के बात करता हूँ कंपनी के सामने, तो मेरी बात को दबा दिया जाता है। ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे इंश्योरेंस है, हमारा पीस रेट का मुद्दा है, जैसे हम काम करते हैं करीब दस डिवीज़न है, दस डिवीज़न में दस वेंडर हैं, तो हर वेंडर वेंडर का अलग अलग रेट मिलेगा पीस रेट का। और दूसरी बात, जैसे दिवाली पे हमारी बोनस का जो पूरी सैलरी होनी चाहिए, तो किसी को ग्यारह सौ रुपये देते हैं, किसी को ये पाँच हज़ार देते हैं, किसी को पचपन सौ रुपये देते हैं। तो अगर ये सारी चीज़ें हम कंपनी के सामने रखते हैं तो कंपनी हमसे ये कहती है कि आप हमारे आदमी नहीं हो, आप ठेकेदार के आदमी हो। तो हम ठेकेदार से बात करते हैं। जब कोई हमारे प्रति कोई मैटर बंदा है या कोई बात होती है तो हमारे उस मैटर को मतलब ट्रांसफ़र कर दिया जाता है विजिलेंस में। जो विजिलेंस शब्द है, ये, ये कंपनी की विजिलेंस है, वो हम एक एम्प्लॉय हैं, मतलब एम्प्लॉय क्या है, हम लेबर क्लास के आदमी हैं, ठेकेदार के जो लेबर में आते हैं उसके लिए उन्होंने हमारे ऊपर विजिलेंस बना रखी है। और जब हमें फंसा दिया जाता तो मतलब हमें टारगेट कर लेती है कंपनी, और मतलब ठेकेदार और कंपनी मिल के दोनों लोग ये बाहर कर देते हैं लड़के को, जबकि हम ठेकेदार के आदमी हैं और ये जो विजिलेंस हमारे ऊपर अलाउड भी नहीं होती, हम ठेकेदार के ये पेनल्टी डाल सकते हैं। जी।
आज हमारे साथ ये अन्याय किया जा रहा है। आज 300 लड़के का घर हम सब सड़क पर है।
आज हमें बिना बताए, बिना किसी कारण के सड़ हमें अपने काम से निकाल दिया गया है। और आज अगर हम सब इकट्ठे भाई हुए हैं तो वो हमारे खिलाफ कहते हैं एफआईआर कराएँगे और हम सबको थाने में बंद कराएँगे। और एक विजिलेंस और ब्लैक लिस्ट नाम का शब्द है, इसी शब्द को हमने अपने एमएमजी से हटाना है, क्योंकि ये जो वो शब्द बीएसईएस के लिए, ना कि हम ठेकेदार के लोग जो काम करते हैं। कोरोना टाइम में ना हमें कोई इंश्योरेंस मिला, ना दिल्ली सरकार द्वारा जो उन्होंने हमारी अनुमानित राशि थी कुछ नहीं दी गई है। हमारे आज कितने ही भाई कोरोना ग्रस्त और क्वारंटाइन है, लेकिन उसके बावजूद उनको कोई इलाज या कोई उनको मेडिकल की फैसिलिटी नहीं मिल रही है। ये हमारे भाई हैं, इनका खंबे पे हाथ जल गया। ठेकेदार जिसका नाम है पैराडाइज, नाम है इस लड़के का संजय, इसको एक रुपया नहीं गया।
संजय संजय नाम है जी।
तो इसी अन्याय के खिलाफ हमारी ये आवाज़ है कि हमें विजिलेंस और ब्लैक लिस्ट एमएमजी से हटाना है। अभी हमने जो ये कंप्लेंट है सिसोदिया जी को दी है, उन्होंने हमें टाइम दिया है मिलने का, और हमारी सरकार अरविंद केजरीवाल अरविंद केजरीवाल जो हमारे सीएम हैं उनको हमने दी है। बीएसएस वालों में कोई सुनवाई नहीं दे रही, उन्होंने ठेकेदारों पे प्रेशर डाल दिया गया है। वो कह रहे हैं कि जो काम करेगा तुम ठेकेदार के बंदे हो, बीएसईएस के वर्कर्स नहीं हो। वो कहते हैं कि जो काम करेगा तुम्हारा ठेकेदार करेगा।
सारे भाइयों से बात रखना चाहूँगा और कहना चाहूँगा सभी की तरफ से, ये जितने भी वेंडर हैं, ठेकेदारों को, जितने भी ठेकेदार हैं हमारे लड़कों को इस तरह सताते हैं, इस तरह सताते हैं कि जैसे कि हम कोई भी काम करते हैं या हम आगे आते हैं तो हमारे खिलाफ ये कोई ना कोई ऐसी कार्रवाई कर दें कि लड़का बोल नहीं पाता है। हमारे इस समय ये लगभग साढ़े तीन सौ से चार सौ लड़के हैं। चार सौ लड़के ये वो लड़के हैं जो बी एस ई एस की नीम है और जड़ हैं। एमएमजी का कार्य करते हैं। कहने का मतलब एमएमजी का कार्य ये है कि हम सिर्फ एक मीटर लगाने का कार्य करते हैं। पूरी बीएसईएस कंपनी हमारी मीटर लगाने से कमाती है, लेकिन हमारे ये जितने भी लाइनमैन हैं इनको कोई भी ऐसा नहीं कुछ दिया जाता है, कुछ भी ऐसा नहीं दिया जाता है जिससे इनका घर चूल्हा चल जाए। इनसे हम कोई इंश्योरेंस मांगते हैं तो उसकी कोई स्लिप नहीं देते। इनसे हम कहते हैं हमारी सैलरी दो, ये सैलरी नहीं देना चाहते। हमारे डिवीज़न में अगर चालीस लड़के हैं तो कहते हैं हम सिर्फ पाँच लड़कों को सैलरी देंगे। ये सुमित आर्या जो एक हमारे वेंडर हैं, ये इंडिया केयर वाले, ये इतना परेशान करते हैं, ये सारे को सभी को डराते हैं, हर वेंडर को अपने पक्ष में लेके लड़कों को। हमारी मांग है जैसे कि हमारे को सभी को सैलरी पे रखा जाए और सभी को सैलरी टाइम से मिले, हमारे इंश्योरेंस कराए जाएं, जो हमारे पेंडिंग पैसे पड़े हुए हैं वो भी हमें दिलाए जाएं और हमारी पूरे सेफ्टी शूज़ सारी चीज़ें ए टू जेड हमें मिलनी चाहिए। जो हमारी मांगे हैं वो पूरी होनी चाहिए और ये ब्लैक लिस्ट शब्द जो हमारे ऊपर लगाया जाता है इसको हमसे हटा दिया जाए, क्योंकि कहना चाहूँगा ये ब्लैक लिस्ट शब्द सिर्फ बी एस ई एस के कर्मचारियों के लिए होना चाहिए। हम वेंडर के हैं तो वेंडर के लिए हमारे लिए बी एस ये ब्लैक लिस्ट शब्द नहीं होना चाहिए।
मेरा हाथ जल गया था खंबे पे, डेढ़ महीना हो गया मेरे को।
देखो जी, कोई मुआवजा नहीं मिला जी, बस ये है कि जिस दिन हाथ जला था दो हज़ार रुपये दिए थे बस मेरे ठेकेदार ने और कुछ नहीं दिया। मैंने उसको बोला था जी दो हज़ार में हो जाएगा। नहीं जी, नौकरी से नहीं निकाला है, हाथ ही ठीक नहीं है तो काम कहाँ करेंगे जी।
जो हमारा वो है सुब्रमण्यम डीजीएम है वो एमएमजी हेड है वो। वो कहता है भाई यहाँ पे कंप्लेंट आई है? मैं सर नहीं आई है। नहीं आई है तुम्हारी आई है। बहुत गलत बोलता है वो। कहता नहीं इसको विजिलेंस भेजो। रीजन उनका बिंदु जहाँ एक एबीपी है उनके रीजन से हटाया गया। इनकी आपस साठ घाट है। अफसरों की सारण सही से हुआ ये। मिली भगत है। हम लोग तीन बंदे काम करते हैं एक लाइन में तीनों को निकाल दिया।
मैं इंडिया केयर में काम करता हूँ। अगर हम कोई भी वो करते हैं ठेकेदार के खिलाफ तो ठेकेदार कहता है मैं कल से बाउंसर बिठाऊंगा और यहाँ पे जो मेरी मर्जी होगी वही काम होगा। मेरा मेरा कहना है कि काम निष्पक्ष होना चाहिए और ये ब्लैक लिस्ट वाला शब्द बिल्कुल ख़त्म होना चाहिए। अगर कहीं से पचास रुपए की झूठी भी कंप्लेंट आ जाती है, उसके खिलाफ ठेकेदार पूरा चिट्ठा, पूरी फाइल बना के तैयार कर लेता है जी, इसको विजिलेंस भेजो। जब विजिलेंस जाते हैं तो कहते हैं जी तुम्हारी पचास रुपए की कंप्लेंट है। हम कहते हैं वो हमें दिखाओ तो सही, ठेकेदार हमें कुछ नहीं दिखाता है और वहाँ ऊपर चढ़ावा चढ़ा के और हमें ब्लैक लिस्ट करवा दिया जाता है और हम घर बैठ जाते हैं।
मैं पालम में जो मैं पालम में काम करता था पिछले आठ साल से, जिसके जो ठेकेदार है उसका उसका नाम है सुमित आर्य। वो एक नंबर का गुंडा है। उसने मुझे भी ब्लैक लिस्ट करवा दिया किसी झूठे झूठे आरोप में। करवाया क्यों था उसने? मैंने अपने पीएफ और ईएसआई के लिए आवाज़ उठाई तो उसने मुझे झूठे केस में मुझे जेल भिजवा दिया और मैं एक साल से खाली बैठा हूँ, एक साल से। और ऐसा ही सभी भाइयों भाइयों के साथ ऐसा होता है।
मैं चार साल से ब्लैक लिस्ट हूँ। मैं जब विजिलेंस ऑफिस जाता हूँ तो विजिलेंस वाले कहते हैं आप तो ठेकेदार के आदमी, आप ठेकेदार से बात करो। ठेकेदार कहता है विजिलेंस में जाके बात करो। ठेकेदार फिर बाद में मुझे कहता है आप ऐसा करो, काम करते रहो, बार बार आपका आधार कार्ड कुछ नहीं बनेगा, आपका का आई कार्ड कुछ नहीं बनेगा। अब हम बाहर बाहर से काम करते हैं, ना कोई पीएफ ना कुछ, और सैलरी भी हमारी जो हमारे साथ चलता लड़का उसके अकाउंट में आती है, जब वो निकाल के हमें देगा जब हम अपना घर चलाएंगे।
Bureau report, the Delhi Today.